कई दिनों से जेईई और नीट की परीक्षाओं पर वाद विवाद शुरू है, जिस पर शनिवार को लगाम लगाते हुए केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि जेईई और नीट की परीक्षा सोशल डिस्टेंसिंग और सभी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए होगी, जिसके मद्देनजर nagpur शहर में भी परीक्षा की तैयारी की जा रही है।
जे डबल ई मेंस परीक्षा कंप्यूटर सेंटर्स पर होगी, वहीं नीट की परीक्षा शहर के सीबीएसई स्कूलों में होगी। nagpur में कुल 50 से 60 केंद्र है। करीब तीस हजार विद्यार्थी इस परीक्षा को देंगे। एक परीक्षा कक्षा में ज्यादातर 12 विद्यार्थी के बैठने की अनुमति होगी। कक्षा में एक बेंच छोड़कर विद्यार्थियों को बिठाया जाएगा, यानी कक्षा की एक कतार में जहां पहले 6 विद्यार्थी बैठते थे, अब 3 ही बिठाए जा सकेंगे। इसमें अहम बात यह है कि परीक्षार्थियों के शरीर का तापमान और एडमिट कार्ड जांचने के बाद ही उन्हें परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जाएगा। हालांकि ट्रैवल हिस्ट्री और मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं मांगा जाएगा। इसी के साथ विद्यार्थियों और परीक्षा केंद्र को सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करना अनिवार्य है।